अस्सलाम वालेकुम आज हम बहुत ही tasty juicy tandoori paneer sandwich बनाएँगे। यहाँ मैंने एक बाउल में एक टेबल स्पून भरकर तेल ले लिया है। इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच से थोड़ा कम गरम मसाला पाउडर और एक चम्मच भुना हुआ बेसन। थोड़ी सी कसूरी मेथी, आधा चम्मच से थोड़ी कम है ये। आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच चाट मसाला और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तेल थोड़ा कम लग रहा था, इसलिए मैंने तेल और एक चम्मच भर के डाल दिया है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो जाने के बाद इसमें थोड़ा सा दो चुटकी भर लाल फूड कलर डालेंगे, ये ऑप्शनल है, और थोड़ी सी हल्दी। अब इसमें हम तीन चौथाई कप भरकर दही डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से और नमक डाल देंगे। और इसके बाद हम इसमें 200 ग्राम पनीर डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ का टमाटर है, इसको मैंने चौकोन पीसेस में कट कर लिया है, वो इसमें डाल देंगे। प्याज एक मीडियम साइज़ का, शिमला मिर्च एक मीडियम साइज़ की और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स हो जाने के बाद इसको पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे। फिर एक पैन ले लेंगे, उसमें एक चम्मच अमूल बटर डाल देंगे और जो हमने बनाया था पनीर का मिक्सचर वो डाल देंगे और इसको छः से सात मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। और फास्ट आँच पर पकाना है ताकि जो गैस की आँच है वो हमारे जो पनीर है उस पर इस तरह से लगती जाएँगी तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और ये देखिए इसका जो ऑयल है वो निकलने लगा है।
और जो आग है वो भी इसके ऊपर आ रही है। अगर आपकी आग जो है ऊपर नहीं आती है तो आप कोयले की भी जो भाप होती है वो भी दे सकते हैं। और बस ये रेडी है, इसको ठंडा होने देंगे। और यहाँ मेरे पास कुछ सामान है, green chutney, Amul butter, Amul slices हैं। और ब्रेड पर सबसे पहले हम अमूल बटर लगा लेंगे, फिर बाद में ग्रीन चटनी लगा लेंगे। जो ग्रीन चटनी होती है सैंडविच की, उसमें सबसे पहले एक गट्टी पुदीना, थोड़ी सी कोतमीर, तीन से चार हरी मिर्च, आधा इंच का टुकड़ा अदरक और थोड़ा सा नींबू का रस और थोड़ा बर्फ़ डाल के आप इसको पीस लें और एक टेबल स्पून भरकर तेल डाल देना है हमको। और सैंडविचेस इस तरह से बनाना है जिस तरह से मैं आपको बता रही हूँ। और सबसे पहले अमूल बटर, फिर ग्रीन चटनी, फिर अमूल स्लाइस, फिर जो हमने पनीर बनाया था वो डाल देंगे, फिर इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ डाल देंगे, फिर और स्लाइस जो हमने रेडी किया था वो इसके ऊपर रख देंगे। आप चाहे तो फ्राई पैन पर भी सेक सकते हैं या आपके पास ग्रिलर है तो बहुत अच्छी बात है, वरना तवे पर भी सेक सकते हैं आप इसको। इसके ऊपर फिर से हम अमूल बटर लगा लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब सैंडविच बन के रेडी होता है। दो सैंडविच हम फ्राई पैन पे सेक लेंगे, स्लो आँच पर सेकना है। और बाकी के हमारे पास ग्रिलर है तो हम उसके ऊपर सेक लेंगे। और बस ये रेडी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।